पूरत देश भर में इविन रैकुल शहर में सबसे ज़्यादा कोरुणा का जो मामला है यहां पर आ रहा है वैक्सिनेशन को लेकर ही कई तरह की बाते हो रही है यह जो युवा लड़किया है जो अभी नई नीजिन की शादी हुई इन तरह की बात ही चल रही है इन सब के बीच जो है तो वैक्सिनेशन के मामले पर 30 प्रतिशत से ज़्यादा वैक्सिन खराब होने का भी मामला सामने है जिस पर मुख्यमंत्री से लेकर के जो सत्ता में पार्टी है वो कही तरह की बयान व्याज़े कर रही है अभी रहपूर जी लग के अध्याख भार्टी जनता पार्टी से हमारे साथ मजूद है श्रीचन सुन्दरानी जी अभी जो वरतमान सिनारियों इस पर आप जा के नाशाएंगे देखे कहीं ने कहीं शुरुआती दिनों में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार राज़े की सरकार वैक्सिन को लेकर गंभीर नहीं थी बलकि उल्टा भ्रहम फैला रही थी बहुत सारे जनता में बहे और डर का माहूल पैदा कर दिया था जिसके कारण ढ़ाई से तीन लाग वैक्सिन ये लोग लगाने में काम्याब नहीं हुए थे वो खराब हो गई तो ऐसे ही इन्हों ने देखा जाए तो 25 से 30% वैक्सिन खराब कर डा ली जो जनता को जिसका लाब मिलना था देड़ दो मेहना बाद में लगाना शुरू किया जब पूरे देश में वैक्सिन के पक्सिन माहूल कड़ा हो गया तब जाके 36 गड़ में शुरुआ जनता के बी देख के युवाँ में वैसे देखा जाये तो पूरा उस्सा ए tem यहां पर लगाने है की वैस्था नहीं हो पा रही है वेक्सिन उपलब नहीं हो पा रही है कुछ लोगों में जरूर्स ब्रह्म फेलाने का काम किया जा जारा ड़ाने का काम कि लिश नहीं अप्ष्वाय के ब पढ़ा दिखा है देड़ सफिर भ्रह्म उनका दूर होगा कौन ऐसे लोग हैं जो भ्रह्म फैलाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि बहुत साधे संगठन है जो जागरू करने के नाम पर लोगों के बीच में जा रहे हैं कौन हो सकता है जो और फिर इस पर क्या करवाई होनी च पहलाते हैं इसके पीछे कोई बड़ी साजिश है ऐसा लगता नहीं और जो भी इस प्रकार के ब्रह्म फैलाते हैं अगर सरकार के संग्या तो उनके इसलाफ कारवाई होने हैं तो वैक्सीन को लेकर के जिस तरह से महलों है शुरुआती दौर में ही भारती जन्ता पार्टी ने यहां पर इन चीजों को उठाया था और जो स्वास्त मंत्री हैं उन्हों ने ही बयान दिया था कि हम वैक्सीन का जब तक तक तीसरा टेस्ट में पास हो जाता तक नहीं कर पाएंगे और ऐसे में तब से लेकर के अब तक में वैक्सीनेशन की प्रॉपर विवस्तान होने आ सकते हैं रैपुर्ग से एंटी नीज के लिए रिपोर्ट